मोदी सरकार के खिलाफ शुक्रवार को लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया जा रहा है। इसके तहत विपक्ष अपनी एकजुटता को दर्शाना चाहता है। वहीं बीजेपी सरकार विपक्ष के इस अविश्वास प्रस्ताव को बड़ा राजनीतिक हथियार बनाना चाहती है। शुक्रवार को लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान संसद का कामकाज सामान्य दिनों के मुकाबले कुछ अलग रहेगा। एक डैश अविश्वास प्रस्ताव लाने वाली मुख्य पार्टी टीडीपी लोकसभा में इस पर चर्चा की शुरुआत करेगी। उसे सदन में बोलने के लिए तेरह मिनट का समय दिया गया है। पार्टी की ओर से जयदेव गल्ला इसके पहले वक्ता होंगे। दो डैश लोकसभा में शुक्रवार को सुबह ग्यारह बजे से लेकर शाम छह बजे तक लगातार भाषणों का दौर चलेगा। ढ विश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान सदन में न तो लंच ब्रेक होगा और न ही प्रश्नकाल होगा। चार डैश शुक्रवार को पेश होने वाले निजी विधेयक का समय भी अगले सप्ताह तक के लिए टाल दिया गया है। पाँच डैश सदन में बहुमत वाली सत्तारूढ़ बीजेपी को चर्चा में तीन घंटे और तैंतीस मिनट का समय दिया गया है। छह डैश मुख्य विपक्षी दल कांग्रेस को प्रस्ताव पर अपने विचार रखने के लिए 38 मिनट का समय दिया गया है। कांग्रेस प्रमुख राहुल गांधी और सदन में पार्टी के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे इस पर बोल सकते हैं। सात दशा विश्वास प्रस्ताव पर चर्चा के दौरान अपने विचार रखने के लिए अन्य विपक्षी दलों अन्नाद्रमुक को उनतीस मिनट, तृणमूल कांग्रेस को 27 मिनट, बीजू जनता दल, बीजद को 15 मिनट और तेलंगाना राष्ट्र समिति टीआरएस को 9 मिनट का समय दिया गया है। आठ दशा विश्वास प्रस्ताव पर चर्चा की शुरुआत टीडीपी के प्रस्ताव पर पार्टी नेता के भाषण से होगी। वहीं इसका समापन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे। नौ डैश सदन में बहस के दौरान विपक्ष बीजेपी सरकार को घेरने की पूरी तैयारी में है। विपक्ष इस दौरान सरकार की नीतियों और देश की मौजूदा स्थिति पर सरकार के सामने सवाल उठाएगा। माना जा रहा है कि देश में फैल रही असुरक्षा, महिला अपराध और भीड़ द्वारा की जा रही हत्याओं पर विपक्ष अपने तीखे सवाल दागेगा। ठट प्रस्ताव पर सदन में चर्चा करीब सात घंटे चलेगी। शाम करीब छह बजे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अविश्वास प्रस्ताव और विपक्ष की ओर से दागे गए सवालों का जवाब देंगे। वहीं कांग्रेस की ओर से पार्टी की कमान पार्टी अध्यक्ष राहुल गांधी संभालेंगे। ग्यारह डैश सदन में सदस्यों की कुल संख्या पाँच सौ तैंतीस है। इसमें एनडीए के पास तीन सौ पंद्रह हैं, वहीं यूपीए के पास एक सौ सैंतालीस, अन्य के पास इकहत्तर सदस्य हैं। इसमें बहुमत का आंकड़ा दो सौ सड़सठ है।